जय माता दी। आज हम देखेंगे Karma Reading. जिन्होंने भी आपको बहुत ज़्यादा रुलाया है, बहुत ज़्यादा तकलीफ दिया है, उनको उनके कर्मा का क्या फल मिलेगा। देखिए फ्रेंड, आप में से बहुत लोग बहुत स्पिरिचुअल हैं, तो कहीं ना कहीं हमें, हम जब पूरी तरीके से डिवाइन जी पर समर्पण करते हैं, जब हम अपने इष्ट देव जी की शरण में रहते हैं, तो जो भी स्थिति है उनसे कहीं ना कहीं हमारे परमात्मा जी पूरी तरीके से हमें बाहर निकालते हैं। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है उन्होंने आपके और आपके सोलमेट के बीच में, आपके ट्विन फ्लेम के बीच में, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है आपके ट्विन फ्लेम सोलमेट वही है जिनसे आपकी मैरिज हुई है। उन, उनमें से कुछ लोगों ने आप लोगों के बीच में किसी थर्ड पर्सन को मिलवाया है और ऐसा लगा आपको कि वो आपके ट्विन फ्लेम है, लेकिन वो आपके पास्ट लाइफ के कार्मिक कनेक्शन थे। यहाँ पर ऐसा नज़र आ रहा है किसी समारोह में उन्होंने मिलाया था और यह काफ़ी ज़्यादा सोचा समझा बात था, लेकिन कहीं ना कहीं आप एक स्पिरिचुअल पर्सन है तो उनको उनके कर्मा का फल रिटर्न बैक हो रहा है। उनको उनके लाइफ में, उनके पर्सनल लाइफ में और उनके प्रोफेशनल लाइफ में, उनके इमोशनल लाइफ में काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस चल रहा है। अभी उन्होंने जो कुछ भी आपके साथ करने की कोशिश की है वही कई गुना ज़्यादा होकर उन लोगों की तरफ जा रहा है। अगर वो मैरिड है तो उनके मैरिड लाइफ में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है। यहाँ पर देखिए नज़र, वो उनमें से कुछ लोगों के लाइफ में ऐसा लग रहा है कि वो कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, या तो आपसे या तो आपके पार्टनर से, लेकिन वो कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि डिवाइन जी की ब्लेसिंग है। और ये मुझे ऐसा लग रहा है कुछ लोगों के लिए ये फीमेल हो सकती है और कुछ लोगों के लिए ये मेल है। ऐसा लग रहा है कि ये जो फीमेल है ये काफ़ी लंबे समय से आप लोगों के, आपके और आपके सोलमेट के बीच में एक दरार डालने का काम कर रही थी, लेकिन यहाँ पर निगेटिविटी भी उन्होंने किया है, हर प्रकार का उन्होंने करके देखा है, लेकिन क्योंकि आप एक हाई लेवल सोलमेट कनेक्शन में है, यहाँ पर जिस तरीके से नंबर आ रहा है फोर, एट और नाइन, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप में से बहुत लोगों के बर्थ चार्ट में वीनस देव जी की पोजीशन और यहाँ पर मंगल देव जी की पोजीशन बहुत अच्छी है, जिसकी वजह से और परमात्मा जी की कृपा से उन्होंने कुछ भी नहीं कर, लेकिन थोड़ा सा आप लोगों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की गई है। ये मुझे एक से ज़्यादा लोग यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। कुछ मुझे ऐसा लग रहा है कि प्रोफेशनल लाइफ में है और कुछ लोगों के लिए लग रहा है कि ये आपके फैमिली मेम्बर ही हो सकते हैं। तो आप अपना ख्याल रखें पूरी तरीके से, माँ काली माता जी की शरण में रहे, श्री हनुमान जी की शरण में रहे। Take care.